नमस्ते छात्रों। सैर, इस पाठ का तीसरा चित्रपाठ है हवाई अड्डा। हवाई अड्डा वह स्थान होता है जहाँ कोई भी वायु वाहन जैसे वायुयान यानी कि एरोप्लेन, हेलीकॉप्टर इत्यादि उड़ान भरते हैं और उतरते हैं। यानी इसे हम विमान क्षेत्र भी कह सकते हैं। एरोप्लेन यानी कि क्या? विमान। और हेलीकॉप्टर यानी कि क्या? विमान का एक प्रकार जिसमें रोटर विंग होते हैं। एक विमान क्षेत्र में कम से कम एक उड़ान पट्टी अवश्य होती है। एक हेलीपैड और टर्मिनल इमारत भी होती है। इसमें एक हैंगर भी होता है। पट्टी का अर्थ क्या होता है? धावन पट्टी। यानी कि यह एक भूमि की पट्टी होती है जिस पर विमान उड़ान भर सकते हैं, यानी कि टेक ऑफ़ और अवतरण यानी कि लैंडिंग कर सकते हैं। इस उड़ान पट्टी को रनवे भी कहा जाता है। यह मानव निर्मित भी हो सकते हैं और प्राकृतिक भी होते हैं, यानी कि मानव ने तैयार की भी हो सकती है यह रनवे और प्राकृतिक यानी कि अपने आप में भी तैयार हुई यह पट्टी होती है। अगला शब्द है आपका हेलीपैड। हेलीपैड का अर्थ क्या होता है? तो हेलीकॉप्टर को उतारने या उड़ान भरने के लिए बनाया गया स्थान। यह स्थान ज़मीन पर या किसी ऊँची इमारत की छत पर या बड़ी जहाज़ों पर या युद्ध नौकाओं नौकाओं पर भी बनाया जाता है। अगला शब्द है टर्मिनल। टर्मिनल यानी कि क्या? वह स्थान या स्टेशन है जहाँ से यात्रियों को उनके चुने गए दिशा के अनुसार भेजा जाता है। जैसे बस स्थानक में हमने देखा फ्लैट क्रमांक एक, दो, तीन होते हैं ना, उसी तरह हवाई अड्डे पर टर्मिनल होता है। अगला छठा शब्द है आपका हैंगर। हैंगर का अर्थ क्या होता है? विमान क्षेत्र का एक ऐसा स्थान जहाँ छोटे छोटे विमान रखे जाते हैं, जिससे कि उन विमानों को तेज सूर्य प्रकाश या बारिश से उनका बचाव हो सके और इसी जगह पर हवाई जहाज़ों की तकनीकी दोषों को ठीक किया जाता है। चलो बच्चों, इस चित्र में जो हवाई अड्डा है उसका वर्णन करते हैं और समझ लेते हैं। यह एक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। यह कैसे जान लिया हमने? तो इस हवाई अड्डे के प्रकाश द्वार पर जो बोर्ड लगाया है उस पर लिखा है अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा और उसके ठीक ऊपर पाँच अलग अलग रंग के ध्वज लगाए गए हैं।
देखिए, इस चित्र में हम देख सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा और यहाँ पांच अलग अलग क्या दिख रहे हैं हमें? झंडे यानी कि ध्वज, जिनका अर्थ यह होता है अन्य देशों के लोगों का यहाँ स्वागत है। यहाँ आपकी अच्छी तरह की देखभाल होगी, व्यवस्था होगी, क्योंकि यह एक अंतर्राष्ट्रीय स्थान है। इसका अर्थ यही है कि यहाँ आपके देश की तरह आपको सारी सेवाएं दी जाएगी। एक बड़ी इमारत है, इसमें लोग आ जा रहे हैं। ये देखिए, यह कैसी है? एक बड़ी सी इमारत यहाँ हम देख सकते हैं। इस इमारत की एक और अनेक गाड़ियाँ और बस यात्रियों को लाने ले जाने के लिए है। यहाँ हम देख सकते हैं कुछ बसेस और गाड़ियाँ यहाँ हम देख सकते हैं। इसके बाद हवाई अड्डे में कई स्थानों पर बंदूक लिए सुरक्षाकर्मी खड़े हैं। ये देखिए, इस चित्र में सुरक्षाकर्मी हम देख सकते हैं। सुरक्षाकर्मी का काम क्या होता है? तो सुरक्षाकर्मी का काम है सुरक्षा करना। इमारत की दूसरी ओर हवाई जहाज़ों के खड़े होने की जगह है। यहाँ देख सकते हैं हम, यहाँ कुछ हवाई जहाज खड़े हुए हैं। हवाई पट्टी एक विमान भी उड़ान भर रहा है। हवाई जहाज़ों के आने जाने को नियंत्रित करने के लिए एक ऊंची इमारत भी हम यहाँ देख सकते हैं। इसे क्या कह सकते हैं हम? इसे कंट्रोल टावर कह सकते हैं। कंट्रोल रूम उड़ने और उतरने वाले विमानों को दिशा दिखाने का काम करता है। तो बच्चों, आपने एक पिक्चर देखी है क्या, यानी कि फिल्म देखी है क्या, जिसमें हमारे लातूर का हीरो है रितेश देशमुख और संजय दत्त, जिसका नाम है, जिस फिल्म का धमाल। अगर हाँ देखी है तो आपको उसका एरोप्लेन वाला कॉमेडी सीन याद है? आपको उसका एरोप्लेन वाला कॉमेडी सीन याद है क्या? जब एक हवाई जहाज गिरने वाला होता है तो असरानी जी कंट्रोल रूम में फ़ोन करते हैं और उधर से कंट्रोल रूम का वो आदमी हवाई जहाज को उतारने की जानकारी देने के बजाय पूरी जानकारी देता है, लेकिन वह हो गया कॉमेडी के लिए बनाया गया एक सीन, यानी कि एक भाग। मेरे बताने का यह उद्देश्य है, कंट्रोल रूम उस तरह होता है।
चित्र में और क्या है? तो इस हवाई अड्डे पर यात्रियों के स्वास्थ्य और उनकी सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए कुछ चेतावनी दी गई है। चेतावनी का अर्थ क्या होता है? खतरे की सूचना देना। जैसे कि देखिए, यहाँ कुछ सूचनाएँ यानी चेतावनी दी गई है। पहली चेतावनी हम देख सकते हैं, धूम्रपान मना है। दूसरी चेतावनी यहाँ आखिरी में दिए हुई है, लावारिस वस्तुओं को हाथ न लगाए। तो इस चित्रपाठ पर आधारित कुछ प्रश्न लिख लीजिए। पहला प्रश्न है, हवाई पट्टी का उपयोग क्या है? दूसरा प्रश्न है, कंट्रोल रूम क्या काम करता है? प्रश्न तीसरा है आपका, हवाई अड्डे के अंदर कौन सा बोर्ड लगा है? चौथा प्रश्न है, हवाई अड्डे पर बंदूक लिए सुरक्षाकर्मी क्यों खड़े रहते हैं?
छुक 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 अगीन गाडी धुरांच्या रेषा हवेत काढी पळती झाडे पाहूया मामाच्या गावाला जाऊया जाऊया मामाच्या गावाला जाऊया. छुक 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 अगीन गाडी धुरांच्या रेषा हवेत काढी पळती झाडे पाहूया मामाच्या गावाला जाऊया जाऊया मामाच्या गावाला जाऊया.
छात्रों, यह गाना बचपन में आपने कई बार गाया होगा और सुना भी होगा, है ना? तो सैर पाठ के इस आखिरी चित्रपाठ का वर्णन हम आज सीखेंगे। इस चित्रपाठ में रेल स्थानक का दृश्य दिखाया गया है। रेलगाड़ी यानी कि क्या? ट्रेन। भारतीय रेलवे भारत के यातायात का एक प्रमुख साधन है। यातायात का साधन यानी कि क्या? आने जाने का साधन। रेल में एक विशाल इंजन लगा हुआ रहता है जो काफ़ी शक्तिशाली होता है। रेल बहुत सारे डिब्बों को एक साथ खींचती है, इसलिए वह बहुत लंबी होती है। वह काफ़ी तेज चल सकती है। यह छुक छुक करती रेलगाड़ी यात्रियों को उनकी मंजिल तक पहुँचाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। रेलगाड़ी यात्रा का बेजोड़ माध्यम है। रेल भारत को जोड़ने का कार्य करती है। भारत को आपस में जोड़ने का कार्य यह रेलगाड़ी करती है।
रेलें केवल यात्रियों को ही नहीं, सामानों को भी ढोती है। हजारों गाड़ियाँ प्रतिदिन चलती है। अब कश्मीर से कन्याकुमारी तक रेलों के द्वारा पहुँच सकते हैं। कुछ लंबी दूरी तक तो कुछ छोटी दूरी तक यह रेलगाड़ी जाती है। यह यात्रा आरामदायक होती है। जब जेम्स वॉट ने भाप की शक्ति से चलने वाला पहला इंजन बनाया, तब रेलगाड़ी का जन्म हुआ। भाप यानी कि क्या हम मराठी में कह सकते हैं? वाफ। रेल की पटरियाँ बिछाई गई, रेलवे प्लेटफॉर्म और रेलवे स्टेशन बने। भाप इंजन से डीजल के इंजन और फिर बिजली के इंजनों तक का इस रेल का सफ़र बहुत ही शानदार है। स्थानक में प्रवेश करते ही दो काउंटर हम देखेंगे। पहला काउंटर टिकट घर का है, दूसरा काउंटर है आरक्षण के लिए रखा हुआ, यानी यहाँ आरक्षित टिकट मिलते हैं। रेल स्थानक पर अनेक यात्री अपने सामान के साथ इधर उधर आ जा रहे हैं। कुछ यात्री गाड़ी में बैठने जा रहे हैं और कुछ रेल स्थानक से बाहर आ रहे हैं, यानी कि उनका सफ़र क्या हो चुका है, पूरा हो चुका है और कुछ लोग जो है सफ़र करने के लिए रेल की ओर जा रहे हैं। टिकट संग्राहक बाहर आने वाले यात्रियों के टिकट की जांच कर रहा है। रेल स्थानक के अंदर जाने के लिए मेटल डिटेक्टर वाले सुरक्षा द्वार बने हैं। कई बार अपने फिल्म देखने के लिए जाते वक्त इस मेटल डिटेक्टर से प्रवेश किया होगा। मेटल डिटेक्टर क्या करते हैं? तो हमारी सुरक्षा के लिए कुछ मेटल तो हमारे पास नहीं है या कुछ अन्य लोगों के पास नहीं है, इसकी जांच करते हैं। प्लेटफॉर्म पर अनेक यात्री हैं, कुछ अपने सामान के साथ बैठे हैं। प्लेटफॉर्म पर अनेक यात्री हम देख सकते हैं, कुछ अपने सामान के साथ बैठे हैं, कुछ खड़े हैं। वहाँ कुछ सूचना फलक लगा है, जैसे कि अपने सामान का ध्यान रखें, और ठीक उसी के पास एक कुत्ता भी खड़ा हुआ हम देख सकते हैं। एक बच्चे के साथ वह हम देख सकते हैं, यानी कि वह डॉगी शायद उस बच्चे का भी हो सकता है।
प्लेटफार्म पर एक गाड़ी खड़ी है और वहीं कुछ दूरी पर समय बताने के लिए घड़ी भी लगी हुई है। रेल के डिब्बों की स्थिति बताने के लिए अलग अलग बोर्ड भी लगे हुए हैं। कुछ लाउड स्पीकर भी यहाँ हम देख सकते हैं, जिससे कि यात्रियों को उनकी गाड़ियों का पता चल सके। यह प्लेटफॉर्म से, यानी कि इस प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म पर जाने के लिए कुछ सीढ़ियाँ भी बनी हुई है। ठीक उसी के बाजू में खाने पीने की यानी कि फलों की दुकानें भी हम देख सकते हैं। वहीं कुछ दूरी पर एक ठेला लेकर खाद्य सामग्री बेचने वाला एक आदमी भी खड़ा हुआ है। प्लेटफॉर्म पर स्वच्छता आवश्यक है, इसलिए एक सफ़ाई कर्मचारी वहाँ झाड़ रहा है। ऐसे ही स्वच्छता हमने सभी और बरतनी चाहिए। इस चित्र पर आधारित कुछ प्रश्न लिख लीजिए बच्चों। पहला प्रश्न है, सुरक्षा द्वार कहाँ बने हैं? दूसरा प्रश्न है आपका, रेल स्थानक पर टिकट देने की क्या व्यवस्था है?